Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं थाइमस ग्लैंड यानी जो endocrine gland है यानी अंतःस्रावी ग्रंथि है, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। जो आपके एग्जाम्स में 100% पूछे जाते हैं वही चीजें बताऊंगी। इस वीडियो को देखने के बाद थाइमस ग्लैंड से सभी डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। एंड दोस्तों, यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स किसी भी स्टेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 से ज़्यादा videos previous year MCQs question पर बनाए गए हैं, जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका प्रैक्टिस करना आप न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं थाइमस ग्लैंड क्या है। जैसा कि दोस्तों थाइमस ग्लैंड जो है हमारे हृदय के पास, महाधमनी के पास यानी वक्ष के पास होती है, जहां पर ट्रेकिया यानी कि श्वास नली दो शाखाओं में बढ़ती है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। दोस्तों यह गुलाबी और स्लेटी रंग की दो पिंडों में होती है। दोस्तों ये छोटे बच्चों में ज्यादा होती है और ये इम्यूनिटी पावर इसमें बहुत ज्यादा होता है, यानी प्रतिरोधक क्षमता होता है। इसलिए छोटे बच्चे जो है मिट्टी भी खा लेते हैं तो उसको पचा लेते हैं, इसलिए छोटे बच्चों में प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी पावर ज्यादा होती है। तो यह थाइमस ग्लैंड जो है छोटे बच्चों में ज्यादा विकसित होता है और धीरे धीरे उम्र बढ़ने पर यह हृदय गति विघटित होने लगती है और अंत में धागे की संरचना जैसी शेष रह जाती है। जैसे कि दोस्तों जब युवावस्था यानी लैंगिक परिपक्वता आने लगती है तो इस ग्रंथि के स्थान पर वसीय ऊतक स्थापित हो जाता है। अंततः यह ग्रंथि सिकुड़ जाती है और वृद्धावस्था आते आते यह ग्रंथि समाप्त हो जाती है। ठीक है, और दोस्तों इसी कारण वृद्धावस्था में इम्यूनिटी पावर कम हो जाती है, बच्चों में सबसे ज्यादा होती है। ठीक है, और दोस्तों जन्म के समय इसका भार जो है थाइमस ग्लैंड का 10 ग्राम होता है और किशोरावस्था में 30 से 40 ग्राम होता है। जैसे कि दोस्तों यह थाइमस ग्लैंड जो होता है वह लसिका तंत्र नहीं लिम्फेटिक सिस्टम का मुख्य अंग होता है और इसके द्वारा प्रतिरक्षी तंत्र के विशिष्ट कोशिकाओं टी लिम्फोसाइट का विकास होता है, यानी यह टी लिम्फोसाइट का विकास करता है। और टी लिम्फोसाइट यानी टी सेल जो होता है वो WBC में व्हाइट ब्लड सेल्स में पाया जाता है। जैसे कि दोस्तों श्वेत रुधिर कोशिकाओं को पढ़ाते समय मैं T lymphocyte and B lymphocyte के बारे में डिटेल में बताई हूँ कि क्या करता है। जो टी लिम्फोसाइट होता है ये बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, ठीक है, और बैक्टीरिया को खाने या भक्षण करने का काम कौन करता है? मोनोसाइट करता है। तो यह टी लिम्फोसाइट जो होता है बैक्टीरिया को खोजकर मारने का काम करता है। ठीक है, यह जो टी लिम्फोसाइट होता है टी सेल WBC होता है, जो बाह्य जीवाणु और विषाणुओं से सुरक्षा प्रदान करती है शरीर की, ठीक है। बाह्य जीवाणु और विषाणुओं से शरीर की सुरक्षा प्रदान करती है, ठीक है। और दोस्तों थाइमस ग्लैंड से थाइमोसिन हार्मोन का स्राव होता है और यह थाइमोसिन हार्मोन जो है लिम्फोसाइट के निर्माण में सहायक होती है, ठीक है। लिम्फोसाइट के निर्माण में यह थाइमोसिन हार्मोन सहायक होती है। बच्चों में रोग प्रतिरोधक क्षमता बनाने में यह ज्यादा सहायक होती है, ठीक है। बच्चों में ज्यादा सहायक होती है रोग प्रतिरोधक क्षमता बनाने में थाइमोसिन हार्मोन, जिससे कि बच्चों में रोग प्रतिरोधक यानी कि इम्यूनिटी पावर ज्यादा होती है, रोगों से लड़ने की क्षमता ज्यादा होती है। इसलिए बच्चों को देखते होंगे कुछ भी खा लेंगे, मिट्टी उठा के खा लेंगे, कुछ भी खा लेंगे, उनको आसानी से पच जाता है, ठीक है। वही आप खाएंगे तो वो बीमार पड़ जाएंगे तुरंत, ठीक है। और दोस्तों लिम्फोसाइट जो होता है, जो लिम्फोसाइट का यह निर्माण करता है थाइमस ग्लैंड, यह इस दो प्रकार का होता है, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट। बी लिम्फोसाइट जो होता है वृद्धावस्था पहुंचने पर यह समाप्त हो जाता है, और टी लिम्फोसाइट जो होता है यह थाइमोसिन से क्रिया करके, यह जो थाइमस ग्लैंड थाइमोसिन हार्मोन का स्राव करता है, तो टी लिम्फोसाइट थाइमोसिन से क्रिया करके रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास करता है, यानी इम्यूनिटी पास करता है और बैक्टीरिया यानी जीवाणुओं को मारता है, ठीक है। हाँ, जीवाणुओं से हमारी रक्षा करता है, प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, ठीक है। तो इस प्रकार टी लिम्फोसाइट जो होता है हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, ठीक है, इम्यूनिटी पावर का विकास करता है। तो दोस्तों ये हमने जाना थाइमस ग्लैंड क्या है। थाइमस ग्लैंड में दोस्तों यही सब बातें मुख्य हैं जिससे आपको सवाल पूछा जा सकता है एग्जाम्स में, इससे ज्यादा नहीं पूछा जा सकता है, इतना ही पूछा जा सकता है कहाँ पे स्थित होता है, किसमें ज्यादा पाया जाता है तो बच्चों में ज्यादा पाया जाता है, किसका मुख्य अंग है तो लिम्फेटिक सिस्टम यानी कि लसिका तंत्र का मुख्य अंग है, ठीक है। इसके द्वारा किसका विकास किया जाता है तो प्रतिरक्षी तंत्र के टी लिम्फोसाइट कोशिका का विकास किया जाता है। और टी लिम्फोसाइट कोशिका करता क्या है, ये हमारे इम्यूनिटी पावर का विकास करता है, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास करता है, जीवाणुओं से यानी बैक्टीरिया से हमारे शरीर की सुरक्षा करता है। यही इसमें मुख्य पॉइंट है दोस्तों। तो दोस्तों I hope कि आपको ये समझ में आया होगा दोस्तों कि थाइमस ग्लैंड क्या है, क्या कार्य करता है। दोस्तों इससे ज्यादा इससे कुछ भी नहीं पूछा जा सकता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे मैं कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। और सिलेबस के अकॉर्डिंग फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन करने के लिए बने रहिए मेरे चैनल पे। और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस पे इसी तरह वीडियोज बनाती रहूँ। तो फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।